हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूँ। और आज का जो सेशन है उस सेशन में मैं एक लिटरेचर के एक literary terms के लिए सेशन लेके आया हूँ आपके पास। और वो literary term कुछ ऐसा टर्म है, कई एक बार हम बहुत छोटी छोटी चीज़ों को नहीं जानते हैं और सिर्फ रट लेते हैं। और वो literary term रिलेटेड है एक फ्रेज से। आपने शेक्सपियर को ये ज़रूर सुना होगा लोगों को कहते हुए कि he was the bard of Avon. अब Bard क्या चीज़ है लिटरेचर में, ये बहुत कम लोग समझने की कोशिश करते हैं, जबकि ये Bard जो है वर्ड्सवर्थ के लिए भी कहा गया था और भी कई लोगों के लिए, वो भी मैं आपको बताऊंगा उनको कौन सा Bard कहा जाता है। लेकिन आज का जो हमारा पूरा डिस्कशन है वो what is bard, bard क्या होता है और Bard की क्या हिस्ट्री थी और Bard किसे कहते हैं, अब वो किस तरीके से समझा जाता है उस पर होगा। जो एक बहुत छोटा सा लेक्चर होना है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपके सामने लाया हूँ। छोटी छोटी चीज़ें लिटरेचर में जब क्लैरिटी के लेवल पे आती हैं तो तब हमें लिटरेचर और स्मूथ लगने लगता है। तो चलिए जानते हैं what is Bard. अगर मैं शुरुआत की बात करूं तो Bard की शुरुआत हुई है लगभग मिड फिफ्टीन सेंचुरी से, और मिड फिफ्टीन सेंचुरी में ये पोएट्स को एक टाइटल दिया जाता था। अब वो कौन से पोएट्स थे और किन पोएट्स से शुरुआत हुई ये जानने की कोशिश करते हैं। तो मिड फिफ्टीन सेंचुरी में कुछ प्रोफेशनल पोएट्स थे, प्रोफेशनल यानी कि जिनको तनख्वाह मिलती थी, जो पे पे किया जा, जाते थे, जिनको सैलरी मिलती थी, और वो थे केल्टिक सोसाइटीज़ के पोएट। केल्टिक सोसाइटीज़ आयरलैंड में होती हैं और गेल्स की सोसाइटी में थी जो कि स्कॉटलैंड में भी माने जाते हैं, और वे, वेल्स, कॉर्नवॉल और ब्रिटेनी नामक जगह पे प्रोफेशनल पोएट होते थे। इन सब के एक एक संरक्षक होते थे जो इनको तनख्वाह देते थे, और ये पैटर्न्स जो हैं, ये पैटर्न्स इन लोगों को सैलरी देते थे। किस बात की? ये प्रोफेशनल पोएट्स अपने पैटर्न्स की तारीफ करते थे पोएम में, पोएम के थ्रू, और पोएम के थ्रू उनकी तारीफ़ें की जाती थी। और जब भी कोई पोएम बेस्ड होती थी वो ज़्यादातर पैटर्न्स पे होती थी और उनकी लाइफ को आप एक तरीके से आ, प्रशंसा की जाती थी उनकी और उनको यूलोजाइज किया जाता था, ये समझ सकते हैं। तो ये प्रोफेशनल पोएट थे। तो इस तरीके के लोगों को Bard कहा गया शुरुआत में। आयरलैंड में जो Bard की बात होती है तो उसे एक लर्न प्रोफेशनल पोएट माना जाता था, जो एक खानदान के पूरी हेरेडिटरी में चलता था कि ये इस खानदान में Bard है, फिर अगला भी इस खानदान में Bard होगा। और वो इस तरीके से आयरलैंड में इनका मतलब होता था कि वो हिस्ट्री को जनरेशन टू जनरेशन ओरली गा के पहुंचाने की कोशिश करते थे। उन लोगों को Bard कहा जाता था आयरिश कल्चर में। और थर्टीन सेंचुरी में वेल्स में बेसिकली ये प्रथा जो है बंद हो चुकी थी और उधर मिड सेवनटीन सेंचुरी में आके ये आयरलैंड में भी बंद हो गई। उसके बाद आया मिड एटीन सेंचुरी, तो मिड एटीन सेंचुरी में आने आने तक Bard का ये जो मीनिंग था वो स्कॉटलैंड में भी बंद हो गया। अब Bard का जो ये कंसेप्ट बंद हो गया तो क्या Bard एंड हो गया लिटरेचर से? नहीं, Bard रीअपियर हुआ। और Bard term जब रीअपियर हुआ तो ये एक केल्टिक रिवाइवल मूवमेंट्स के रूप में और उसके संदर्भ में रीअपियर हुआ, उससे रिलेशन में। केल्टिक रिवाइवल आप सब लोग जानते हैं कि आयरलैंड के जो रिवाइवल्स था, रेनेसा था, जिसमें आयरिश कल्चर को जोड़ने की कोशिश गई दोबारा और उसको रिवाइव करने की कोशिश की गई। और इन सब में आप जानते हो लेडी ग्रेगोरी और डब्ल्यू बी येट्स का कितना बड़ा हाथ था, और एबे थिएटर इसी केल्टिक रिवाइवल की देन है, आप सभी जानते हैं, जहाँ सिंज के प्ले को बाद में आ, पूरा परफॉर्म किया गया और बाकी सब, और जिसने आयरिश कल्चर को एक पूरी दिशा दी। तो उस ज़माने में, उस संदर्भ में भी एक इसको समझा जा सकता है कि ये रीअपियर हुआ। और इनके रीअपियरेंस का यहाँ पर एक ख़ास संदर्भ था कि जो बाहर की पावर आयरलैंड में को कब्जाना चाह रही थी, आप जानते हैं कि आयरलैंड में हमेशा से प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक्स की एक लड़ाई है, और जो प्रोटेस्टेंट है उन्होंने कैथोलिक्स पे बहुत जुल्म ढाए हैं और बहुत ज़्यादा इसमें लड़ाई हुई है और सालों से रहा है। तो जो बेसिकली जो बाहरी ताकतें आयरिश कल्चर को निगल रही थी, उनके खिलाफ खड़े होने के लिए जो पोइट्स रहे, तो ये जब रीअपियर हुआ term तो उस समय आयरलैंड के संदर्भ में से Bard कहा गया, यानी कि बाहरी ताकत जो आयरिश कल्चर को ख़त्म करने की जुगत में थी, उनके खिलाफ खड़े होने वाले पोइट्स को Bard कहा गया। और थॉमस ग्रे की एक महान पोएम आपने सुनी है The Bard, जो कि एक पिंडारिक ओड है, तो वो भी एक ऐसी ही पैशनेट पोएम है जो कंडेम करती है नॉर्मन जो राजा था किंग एडवर्ड फर्स्ट, क्योंकि वो वेल्स का कॉन्करर था, वेल्स में उसने हमला किया था। और पोएम जब ये एंड होती है तो उस पोएम के एंड में जो पोएट होता है, यानी जो Bard होता है, वो एक माउंटेन टॉप से कूद के जान दे देता है। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त पोएम रही थी। तो ये भी एक विरोध करने का जरिया बनी जब Bard नामक term रीअपियर हुआ। ओके, अब आगे क्या इस तरीके की ही Bard की डेफिनेशन गई? नहीं। अब आते हैं ओवर द टाइम, धीरे धीरे जब ये चीज़ें होने लगी और डेवलप हुई तो इस Bard नामक शब्द ने एक नया मीनिंग लिया कि एक ऐसा पोएट जिसको स्पेशली जो डिस्टिंग्विश्ड या डिस्टिंक्शन जिसे मिला हो, या जो पोएट सबसे रिफाइंड या डिस्टिंक्ट माना जाता हो, जो बिल्कुल अलग माना जाता हो, जिसने अलग मुकाम हासिल किया हो, जिसने एक ऊंचाई हासिल की गई हो, उसको लोगों ने Bard कहना शुरू कर दिया। यानी कि एक ऊंचे दर्जे के पोएट को जिसने अपना एक मुकाम हासिल करके जगह बनाई हो पोएट समाज में या सोसाइटी के अंदर या कम्युनिटी के अंदर, लिटरेरी कम्युनिटी के अंदर, उसको Bard कहा जाने लगा।
तो अब बड़े-बड़े लोगों को अलग-अलग Bard कहा गया है, तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट दो तीन Bard बता रहा हूँ, उनको आप ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। Bard ऑफ एवन आप सब जानते हैं, विलियम शेक्सपियर को कहा गया, क्योंकि एवन नदी के किनारे उनका जो है जन्म हुआ था। और उसके बाद वर्ड्सवर्थ को कहा जाता है the Bard of Rydal Mount. आप याद रखिएगा, Rydal Mount, R Y D A L M O U N T, Wordsworth को कहा जाता है Bard ऑफ राइडल माउंट। और जब रॉबर्ट बर्न्स की बात आती है तो रॉबर्ट बर्न्स को कहा जाता है Bard of Ayrshire, A Y R S H I R E. तो ये तीनों Bard बहुत इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के, आ, पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आज की डेट में Bard जो है वो एक पोएट ऑफ डिस्टिंक्ट स्टाइल या अपो-, एक ऊंचे दर्जे का पोएट जो सबसे अलग जिसने मुकाम हासिल किया हो और जिसको एक ऊंचा मुकाम हासिल हो, उसे Bard कहा जाता है। तो Bard शब्द के सफ़र की शुरुआत कहाँ से हुई थी और वो किस तरीके से चेंज हुआ और कौन-कौन से तीन बहुत ज़्यादा फेमस Bard हैं वो मैंने आपको बताया। इसके अलावा भी कई लोगों को Bard की उपाधि और Bard कहा गया है जो आप ढूंढ सकते हैं और उसे पढ़ सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल Bard शब्द को क्लियर करने के लिए ये लेक्चर काफ़ी रहेगा। सो आई होप कि आपको Bard शब्द बिल्कुल क्लियर हुआ होगा और आपसे फिर मिलेंगे नए लेक्चर में लिटरेचर के। तब तक के लिए विदा लेता हूँ, लेकिन लाइक सब्सक्राइब करना भूलें और आप लोगों के लाइक और सब्सक्राइब से ही, uh, we exist here and, uh, we are here because of you. So I hope that you all will like and subscribe and keep forwarding the videos to your friend and all the persons who are, uh, somehow, uh, in some literary pursuits, either for career or for their interest. Thank you. Have a nice day.